किसंसातियों नुश्कार आति हो आज हम बात करने वाले हैं मक्खन घस के बारे में जो कि गाएं बेसों के लिए बहुत ही शांदर उप्यूक होती है जो कि इस प्रकाश होती है यह बहुत ही शांदर है अमने भी पेडी बर्स को लगाया है और अब देख पारें अच्छा ग्रोक कर रहा है और दूद वाली गाएं बेसों के लिए बहुत ही शांदर चारा साबित हो सकता है इसकी कटाई दोसे तीन बार आसानी से हो जाती है आप चार बार भी इसकी कटाई कर सकते हैं बाकि जिसा नाम है वैसा इसका काम भी है मक्खन गास है तो मक्खन जैसे चलती है इस परकार से है और बहुती शांदर चीज है यह हरा चारा जो दूद वाली गाईंवे से रहती है उनके लिए काफी उप्रुक्त माना जाता है इस परकार से में लगाएं यह मार्केट में करीबन 200-200 रुपए प्रती किलो के सबसे के बीच असानी से उपलब्द हो सकता है किसान सत्य अगर कोई लगाना चाहे तो आप आसानी से इसको लगा सकते हैं हरे चारे के लिए बहुती है उप्योक्ति चीज है इस प्रकार से सत्य किसी लगी जान करें कमेंट करके बता है चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें धन्यवाद आज का वीडियो नहीं तक समापतो होता है जय जावाद जय किसान जय हिन्ट